हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRSTUDY में। जैसा कि आप सबको पता है, शाम को सात बजे से कक्षा दस की ncert mathematics होती है। उसी क्रम में हम लोग एक बार फिर से उपस्थित हैं आपकी क्लास लेकर के। चलिए ध्यान से देखिएगा, चैप्टर तेरह चल रहा था, पृष्ठीय क्षेत्रफल, हम्म, सरफेस एरिया वाला चैप्टर चल रहा था आपका, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। प्रश्न संख्या सेवन आपके सामने है, इसके पहले आपने सारे प्रश्न पढ़ लिए हैं। क्वेश्चन सातवां ध्यान से देखिएगा, कह रहा कोई तंबू का, सॉरी तंबू एक बेलन के आकार का है। अब तंबू क्या होता है? तंबू को इंग्लिश में टेंट बोलते हैं। ये ऐसे है, देख लो फिगर में दिख रहा है ना। बस इसमें ये समझ लो कि जो आगे गेट खुला है, लग रहा है इसमें घुसने के लिए जगह बनी है, इसको भी बंद कर देना है, समझ रहे हो? क्योंकि इसमें देखिए कपड़ा लगा है, वो मोड़ा गया बगल में ना, हम्म, पर्दा मोड़ा गया ना, तो वो मोड़ना नहीं, पूरा पूरा खोल देना है, तो चारों तरफ से ये ढक जाएगा। तो ऊपर आप देखो ये कोन की तरह है, शंकु आकार है, नीचे सिलेंडर के आकार का है। आपको इसमें थोड़ा कम समझ में आ रहा है, लेकिन ये सिलेंडर आकार का है, ठीक है। तो अब समझिए आगे क्या कहता है, क्वेश्चन दिखाइए, कौन सा नंबर था, सतवां ना। हम्म, शंकु तंबू जो है वो बेलन के आकार का है, जिस पर एक शंकु अध्यारोपित है। यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई क्रमशः 2.1 मीटर और 4 मीटर है, बेलना भाग कार भाग की जो ऊंचाई है वो क्रमशः दो प्रकार की है, अभी दिखाऊंगा मैं फिगर बना करके। तथा शंकु की जो तिर्यक ऊंचाई है, ऊपर तिरछी ऊंचाई, वो 2.8 मीटर है। तो इस तंबू यानी कैनवास को बनाने में कितना कपड़ा लगेगा और इसका कुल एरिया क्या होगा, ये हमें निकालना है। इसके साथ साथ इसका कुल लागत निकालना है। अगर पाँच सौ रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से कपड़ा का जो चार्ज है वो लगे तो कितना खर्चा आएगा इस तंबू में। आइए इसका फिगर बना के आपको दिखाते हैं बच्चों। अ, सबसे पहले हम एक तंबू बनाते हैं, जैसे ये कहा है। देखिए बहुत ही सिंपल है, आप ऐसे समझ लीजिए इसको थोड़ा सा। देखो बच्चों, सबसे पहले नीचे इसमें एक सिलेंडर के आकार का है, ऐसा कह रहा है, ठीक है। ये नीचे एक सिलेंडर का आकार का है, ऊपर इसमें एक कोन के आकार का लगा हुआ है। ये आपका टोटल फिगर कुछ ऐसे ही बन रहा है, ठीक है। इसमें तिर्यक ऊंचाई क्या दिया है बाबू, 2.8 मीटर दी गई है। ये क्या दी गई है, 2.8 मीटर। क्वेश्चन एक बार फिर से स्क्रीन पर देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा। और कह रहा है कि यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और क्रमशः 2.1 मीटर है, कहने का मतलब इसमें इन्होंने थोड़ा सा शॉर्टकट कर दिया है। बेलनाकार भाग की जो ऊंचाई है और जो चौड़ाई है वो ऐसा कुछ दिया है इन्होंने। यानी अगर हम बात करें बेलनाकार भाग की ऊंचाई और चौड़ाई, तो ऊंचाई कितना दिया है ये 2.1 मीटर। और इसकी ये दिया है चौड़ाई, ये दिया है बाबुआ, ये पूरा पूरा, ये पूरा पूरा फोर मीटर है, ठीक है, इसकी चौड़ाई फोर है। तो ये आधा अगर हम बात करें, ध्यान देना सिर्फ़ इतना, तो भाई दो होगा कि नहीं बोलो, यानी इसका रेडियस टू होगा ना, चूँकि पूरा जब फोर है कंप्लीटली तो आधा क्या होगा, दो होगा। और इसमें क्या दिया है अभी के लिए तो फिलहाल और कुछ नहीं दिया है। आइए अब इसका सोल्यूशन करते हैं। देखिए मगर प्यार से क्वेश्चन को। चलिए क्या कहता है, जो दिया हो गया, हमें निकालना है कि इसमें टोटल कितना कपड़ा लगेगा। नीचे एक चीज और दिया है नोट, आधार के कैनवास में जो है वो तंबू को ढांका नहीं गया है, नीचे जमीन पे कपड़ा नहीं बिछाया गया है। भाई सिंपल सी बात है, कहीं भी टेंट वेंट लगा आप देखे हो तो बेटा बाबू देखो कपड़ा नहीं लगता नीचे जमीन पे, नहीं बिछता है, चारों तरफ से लगेगा, ऊपर लगेगा, नीचे थोड़ी कोई कपड़ा पर्दा बिछाएगा, है ना। तो चलिए इसके सोल्यूशन पे आगे बढ़ते हैं। इसमें हम संपूर्ण क्षेत्रफल निकालेंगे एक प्रकार से टीएसए। लिखिए कैनवास, संपूर्ण कैनवास का क्षेत्रफल बराबर, या फिर कैनवास का संपूर्ण क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश वाले लिख लेंगे टी एस ए इक्वल क्या होता है, बहुत पढ़े हो ना। देखो भाई सिंपल बात है, ये जो कुछ बना है ना, इसमें दो प्रकार की आकृति है, एक बेलनाकार है, एक शंकुआकार है। तो बेलनाकार भाग का आपका क्षेत्रफल टोटल और शंकुआकार भाग का क्षेत्रफल दोनों जोड़ देंगे, ठीक है। तो बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल इसमें लिख लीजिए, आगे लिखिए आप लोग, बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल प्लस शंकुआकार भाग का क्षेत्रफल, यहाँ पे लिखिए संपूर्ण कैनवास का क्षेत्रफल बराबर बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल प्लस यानी धन शंकुआकार भाग का क्षेत्रफल। तो बाबू जो बेलनाकार है आपका नीचे वाला, उसका क्षेत्रफल आपको पता है टू पाई आर एच होता है, और प्लस ये टू पाई आर एच का है होता है, ये भी मैं आपको बताया हूँ। हाँ भाई नीचे ऊपर दो वृत्ताकार है, बीच में एक आयत के आकार का है, सब बताया हूँ ना। चलो ठीक है। ऊपर जो शंकुआकार है उसका भी मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था, पाई आर एल होगा, पाई आर एल, एल बराबर तिरछी ऊंचाई तिर्यक ऊंचाई, बस यही करना था, टोटल एरिया आ जाएगा आपका। इसमें देखो भैया पाई आर कॉमन ले लो तो टू एच बचेगा और प्लस एल बचेगा, क्यों सही है ना। पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान क्या होगा चाचा, दो दिया है ना बाबू, हाँ आर का मान बेलन है, याद रखना, ये बेलन है, ये बेलन है, ये शंकु का भाग है, तो जो आर है वो बेलन वाले पार्ट का है। ब्रैकेट में आ जाए टू इंटू एच, एच मतलब भाई एच किसमें था, इसमें था ना, बेलन में, यानी ये हाइट 2.1 है, कितना है 2.1 है, प्लस एल तिरछी ऊंचाई 2.8 है, नो प्रॉब्लम, हल कर लीजिए। इनको करोगे तो 4.2 हो जाएगा। 4.2 में बेटा जब तुम 2.8 जोड़ोगे तो सेवन हो जाएगा। देखो आठ दो दस हासिल एक, चार दो छः एक सात, सात आएगा। फाइनल में हम सात कह सकते हैं, इसको काट दोगे इक्वल फोर्टी फोर मीटर का स्क्वायर आएगा। ये आ गया संपूर्ण कैनवास का एरिया। मीटर स्क्वायर क्यों आया? एक बार देखो जो भी दिया है वो सब मीटर में दिया है, दिया है ना, सब मीटर में दिया है। अगर सेंटीमीटर में दिया होता तो सेंटीमीटर का स्क्वायर आता। क्योंकि ये है क्या एरिया है, इसलिए हमेशा सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। परिमाप वगैरह होता तो केवल मीटर में आता, हाँ केवल मीटर या केवल सेंटीमीटर में आता, स्क्वायर नहीं लगता। चलिए अब दूसरा क्या पूछा था इसमें, क्या पूछा था? कह रहा कि पाँच सौ रुपये प्रति मीटर की दर से इसमें प्रयुक्त जो है कैनवास का लागत क्या होगा, खर्चा कितना लगेगा। लिखिए कुल लागत, टोटल कॉस्ट, हिंदी वाले लिख लेंगे कुल लागत। देखो बाबू यहाँ पे आपको पता है चूंकि वन मीटर स्क्वायर का खर्चा है पाँच सौ रुपये, लिखिए कुल लागत ऐसे लिख के नीचे लिखिए, चूंकि वन मीटर स्क्वायर की लागत बराबर पाँच सौ रुपये, यानी चूंकि वन मीटर स्क्वायर की जो कॉस्ट है फाइव हंड्रेड है, सो यानी इसलिए फोर्टी फोर मीटर स्क्वायर की लागत यानी कॉस्ट इक्वल forty four into five hundred equal twenty two thousand, बाईस हजार रुपया। भाई गुणा करना जानते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। चार का गुणा चौवालीस का गुणा पाँच में करोगे तो कर लो, दो सौ बीस आएगा और दो जीरो बगल में उतर जाएगा। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन डन हो गया। किसी को कुछ भी कहना तो बोलो फटाफट, नहीं ना? हम्म, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर अगला। बच्चों आज क्लास छोटी सी रहेगी, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कितना देर की क्लास आप पढ़ना चाहते हैं। फिलहाल मिलेंगे हम अगली क्लास में, बहुत बहुत थैंक यू। इसमें कुल जितने भी क्वेश्चन हैं हम सारे करवा देंगे, आप घर बैठे पढ़ सकते हो। बस PVRstudy को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके रखिए, बिल्कुल फ्री। सब्सक्राइब जरूर करें जिससे कि आप पढ़ पाएं रोज, और वो भी फ्री।